हेलो फ्रेंट तो आज हम विस्तारी त्रूप बनाएंगे और यह कच्छा तिसरा का है और हम हिंदी मीडियम से लिये हैं तो सबसे पहले हम पाथ संख्या लिये हैं पहला संख्या है 7258 दूसरा संख्या है 4602 क चोथा संख्या ह 1555 तो इसका हम विस्तारी त्रूप बनाएंगे तो सबसे पहले हम यहां साथ लिखेंगे और इसके बाद जितना संख्या इसके बाद जितना अंक है इतना हम जीरो बिठाएंगे, तीन अंखे, तीन जीरो बिठाएंगे, अब यहां हम जोड का चिन्दा देंगे, और इसके बाद हम दो, यहां दो बिठाएंगे, और दो के बाद जितना अंखे, उतना जीरो बिठाएंगे, इसके बाद फिर हम यहां जोड का चिन्दा देंगे, इसके यहां हम पांच बिठाएंगे, फिर पांच के बाद जितना अंखोंगा उतना जीरो बिठाएंगे, फिर यहां हम जोड का चिन्ना देंगे, इसके बाद हम यहां लाशन में बचा है आठ तो यहां आठ देंगे, इसके बाद कोई अंख नहीं है तो हम जीरो नहीं दूसरा नम्बर में है 2005, तो यहां सबसे पहले हम 2 लिखेंगे, और 2 के बाद, जितना अंक है, उतना 0 बुठाएंगे, तो यहां अंक है 3, तो 3 0 बुठाएंगे, और यहां फिर हम जोड़ का चिन्दा देंगे, तो यहां 0 है, और बीच में 2 0 है, तो हम कौई अंक नहीं सकते हैं 3-0 लेकिन कोई फैदा नहीं है अब डारेक्ट पांच भी बिठा सकते हैं तो हम इसको मिटा के और यहां हम 5 बिठा दिए अब तीसरा है 4602 तो सबसे पहले हम यहां 4 लिखेंगे और 4 के बाद इसी तरह से जैसे पहले हम हम बनाए उसी तरह करेंगे तो यहां 4 के बाद 3-0 बिठाएंगे इसके बाद यहां हम 6 है 6 के बाद 2-0 बिठाएंगे और फिर यहां आ गया है 2 यहां है 2 इसके बाद हम यहां 2 बिठा देंगे जीरो का कोई भ्यलू नहीं है आप चाहे तो यहां 2-0 दो के जगह पे 2-0 बिठा सकते हैं तो इसको हम 2-0 बना देता है और नहीं हम चोड़ देता है चोथा नमबर है पांच हजार पांचो पचास तो यहां हम 5 के बाद फिर ठीक उसी प्रकार यहां 3-0 बिठाएंगे अब फिर यहां 5 के बाद 2 है तो 2-0 बिठाएंगे इसके बाद यहां फिर 2-0 बिठाएंगे इसके बाद यहां 0 बिठाएंगे अब पच्वा नमबर है 9-1000 तो इसको हम क्या करेंगे यहां 9 के बाद 0 है तो सेम वही हो जाएगा तो इस तरह हम इस सारे संख्या का विस्तारित रूप निकालने हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइप कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंस फोर वाच्छ